बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के जो मेरी वीडियो का टाइटल है, इसमें हम बात करेंगे boll rot of cotton, जो cotton के बॉल रॉट डिजीज़ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखेंगे कि इसके सिम्टम्स क्या हैं, ये किस वजह से काज करते हैं और इसकी डिज़ीज़ management control हम किस तरह कर सकते हैं। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन करना मत भूलें। बार boll rot of cotton disease जो है ये वर्ल्ड वाइड डिजीज़ है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन ये मोस्टली जो डिजीज़ है जब वो ह्यूमिड डेज़ होते हैं उसमें जो सीज़न में उस सीज़न की जो क्रॉप है cotton की उसमें ये जो है डिजीज़ अफेक्ट करते हैं। इसका मेन प्रॉब्लम जो है ना बॉल रोट का, ये काफ़ी सवेयर बन चुका है इन कंट्री में, जहाँ पे तकरीबन ये जो अर्ली मैच्योरिंग या फिर वो कहते हैं सोसाइटिबल वैरायटीज़, जो ससेप्टेबल वैरायटीज़ जहाँ पे ग्रो की जा रही हैं उन एरियाज़ के लिए ये एक सवेयर डिजीज़ बन चुकी है। अगर हम इस डिज़ीज़ की इंसिडेंस की बात करें तो ये जो है वेरी करती है। अगर हम सिंध में देखें, पाकिस्तान में सिंध में देखें तो ये पाँच से थर्टी परसेंट जो है इसकी डिज़ीज़ इंसिडेंस है। और अगर पंजाब की बात करें तो वन से फोर्टीन परसेंट फोर्टी परसेंट जो है इसका डिज़ीज़ इंसिडेंस है। तो इसकी जो पैथोजेनेसिटी या वेरुलेंस है ना, इसकी बेस पे जो है ना इसको दो, इसके जो पैथोजन है इसको दो ग्रुप्स में तकसीम किया गया है, क्योंकि इसके जो ऑर्गेनिज्म है उसमें काफ़ी सारे ऑर्गेनिज्म रिलेटेड होते हैं। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनको यानी कि डिज़ीज़ इन्फेक्शन करने के लिए किसी फिज़िकल एंटिटी की ज़रूरत होती है और कुछ विदाउट यानी कि डायरेक्टली जो है कर देते हैं। तो इसमें कहता है they were divided into two groups, the primary pathogen which can cause boll rot without physical injury. कहता है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म पैथोजन हैं जो किसी भी फिज़िकल इंजरी के बगैर ही जो है इन्फेक्शन काज कर देते हैं। उसमें आ गया बोट्राइडो पलाइडिया आ गया, थियोब्रोम आ गया, कोलेटोट्राइकम कैप्सेसी आ गया। ये जो है ये ऐसे पैथोजन है जो कि फिज़िकल किसी भी फिज़िकल एंटिटी के बगैर ही जो है इन्फेक्शन काज करते हैं। अगर हम दूसरे बात करें कि कहता है कि the weak parasite which can not boll rotting without physical injury. कुछ पैथोजन ऐसे होते हैं जो वीक होते हैं, जो किसी फिजिकल इंजरी के बगैर इन्फेक्शन काज नहीं कर सकते। उसमें एस्परजिलस स्पीशीज़ हो गया, अल्टरनेरिया वगैरह species, Fusarium, rhizo and other species जो हैं इसमें इन्वॉल्व होती हैं। अब हम बात करते हैं इसके सिम्टम्स की। कहता है कि due to large number of micro organism causing boll rot the symptom vary constantly. क्योंकि जैसा कि हमने बात किया कि इसकी जो पैथोजन की बेस पे यानी कि डिफरेंट जो है पैथोजन अटैक करते हैं, इस वजह से इसके जो सिम्टम्स हैं वो कहता है कि जो कंस्टेंटली वेरीज करते हैं। In some cases discoloured sunken areas develop on the boll surface. जो बाल सरफेस होती है उसके ना ऊपर जो संकन या डिसकलर से ना एरियाज डेवलप हो जाते हैं। In other extent symptom may be inconspicuous but complete destructions of seed and fibre cotton. इसके जो समटाइम जो इसके आ, क्या कहते हैं कि काबिल तस्खीर होते हैं, नाकाबिल तस्खीर होते हैं इसके सिम्टम्स, लेकिन ये समटाइम क्या करती है कि जो उसका सीड है या फाइबर उसमें होता है उसको कम्प्लीटली उसकी डिस्ट्रक्शन कर देती है। कहते हैं कि often infected boll will open with the locks partially fulfilled and stain fibre is knocked to the ground during harvest. कहता है कि उसके क्या होता है कि जो उसका बॉल होता है ना जिसमें cotton होती है वो यानी कि ओपन जब ग्राउंड हार्वेस्ट होती है तब वो ग्राउंड ओपन होकर ग्राउंड में गिर जाती है। When picked and again the stained fiber will result in lower and postal fiber the grain. इसकी वजह से ये होता है कि उसमें जो फाइबर या फाइबर वगैरह जो निकलता है वो उसकी वजह से उसका अगर हम देखें तो उसके लोअर लोअर वेट होता है एज़ कंपेयर टू नॉर्मल। अब देखेंगे हम इसको किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं। कहते हैं कि अगर बाल रोट जो cotton की disease है इसको कंट्रोल करना है तो हमें सबसे पहले जो ग्रोथ एप्लीकेशंस होती हैं ना, जैसा कि एक्सेसिव नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र या इरिगेशन वगैरह, इस ऐसी प्रैक्टिस से हमने अवॉइड करना है। जो टाइम ऑफ इरिगेशन है ना उसको वो भी करेक्ट होना चाहिए, और जो लास्ट क्रॉप यानी कि cotton को जो लास्ट पानी देना है वो जो है हमने स्टॉप कर देना है उसको वीक ऑफ अक्टूबर, अक्टूबर के जो फर्स्ट वीक है ना उसके उसमें इसको स्टॉप कर देना, उसके बाद हमने इसको इरिगेशन नहीं करनी। कहता है कि avoid practices which promote growth specially application of, ठीक है, इस एक्सेस को हमने जो है यानी कि नाइट्रोजन फास्फोरस फर्टिलाइज़र या वाटर वगैरह को जो है एक्सेस प्रैक्टिस से अवॉइड करना है, और उसके यानी कि जो इरिगेशन करनी है वो टाइम करेक्ट टाइम पे करनी है। इसके बाद सेकंड वन कहता है कि effective control of late season pest will be helpful in in reducing the loss caused by the weak parasite. कहता है कि जो इफेक्टिव कंट्रोल है ना लेट सीजन जो पेस्ट होते हैं वो क्या करते हैं कि जो रिड्यूस कर देते हैं वीक पैरासाइट के कॉजेज से। उसके बाद crop should be kept free of weeds and grasses all the time. हमने जो क्रॉप लगाई है तो उसकी हमने फॉर एग्जांपल पंजाबी में बात करें तो गोडी करनी चाहिए, उसमें जो एक्स्ट्रा वीड्स या ग्रासेस वगैरह हैं उनको निकाल देना चाहिए। Spraying the crop with Benlate at the rate of 250 gram per acre preferably with any compatible pesticide will reduce incidence of the boll rot. हमने उसके अगर स्प्रे की बात करें तो उसमें कहता है कि जो बेनलेट है उसकी 250 ग्राम पर एकड़ किसी भी कंपैटिबल पेस्टिसाइड के साथ करना है तो वो क्या करेगा, जो इंसिडेंस है बॉल रोट का डिजीज़ का उसको कम कर देगा। और उसके बाद कहता है कि जो लीफ ओकरा वगैरह जो है ना, ऐसे हमने वैरायटीज़ वगैरह यूज़ कर देनी है। वो क्या करती हैं कि जो फ्री पेनिट्रेशन होती है ना एयर एंड लाइट की प्लांट के अंदर, उसको जो है परमिट कर देती है, उसको रोकती है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।